दोस्तों हम लाए हैं आपके लिए दुनिया के हैरतअंगेज फाइव ऐसे ऐसे होटल जिसे देखकर और जानकर आपका सिर चकरा जाएगा और आप कहेंगे कि कमाल है। मैं अगर कहूँ कि एक होटल पेड़ पर बनाया गया है, क्यों होश उड़ गए ना दोस्तों, बल्कि ये तो कुछ भी नहीं, एक होटल को तो नमक से बनाया गया है। दोस्तों कुछ ऐसे ही अद्भुत होटल आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे और दोस्तों आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे क्योंकि लास्ट में पांचवा होटल तो आपका होश उड़ा देगा। आपका इस totalfactsfunda चैनल में स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई धीरेन्द्र राघव चंदेल। हम बताते हैं यहाँ facts facts only facts. One nine hours capsule hotel. दोस्तों जापान में स्थित ये अद्भुत होटल आपके जेब के बजट के हिसाब से बिल्कुल सस्ता बनाया गया है, क्योंकि ये सिर्फ सोने के लिए ही बनाया गया है। आप यहाँ कुछ घंटे अपना समय बिता सके। आप सिर्फ नौ घंटे के लिए आप एक कैप्सूल बुक करें और आराम करें। इस कैप्सूल के अंदर आरामदायक बिस्तर, टीवी, ए सी के साथ शानदार और सुविधा युक्त बनाया गया है। इसके साथ आपको यहाँ वॉशरूम भी मिलेगा जिसमें आप फ्रेश होकर आने काम पर जा सकते हैं, वो भी इतना किफायती रेट पर कि आप हैरान हो जाएंगे। Two tree hotel Swedish Lapland hotel. दोस्तों अगर आपका भी मन बचपन में कभी पेड़ों पर घर बनाकर रहने हुआ हो तो आपका ये सपना इस होटल में पूरा हो सकता है। आप बोलेंगे मैं पागल हो गया हूँ, लेकिन ये बात सोलह आने सच है। जी हाँ, स्वीडिश लैपलैंड में बना ये होटल बहुत ही अद्भुत है, जिसे ट्री हाउस के कॉन्सेप्ट पर बनाया गया है, जहां आपको मनपसंद अलग अलग वैरायटी देखने को मिलेगी। आप चाहे पेड़ के ऊपर शीशे के कमरे में रहना चाहे या उड़न तश्तरी वाले घर में, यहाँ ग्राहक के टेस्ट के हिसाब से कमरे मिल जाएंगे, वो भी सुविधा से भरपूर। सर्दियों के मौसम में गिरते हुए बर्फ के बीच स्वर्ग जैसा लगता है ये hotel. Three crane hotel Feralda Amsterdam. जब पहली बार इस होटल को देखेंगे तो लगेगा कि यहाँ क्रेन की मदद से कोई निर्माण कार्य हो रहा है। दोस्तों ये गलतफहमी दूर कर ले, जी हाँ, यह एक बना बनाया होटल है। एक सौ सैंतालीस फीट लंबे क्रेन को होटल में बदल दिया गया है। इस होटल के हर कमरे से आपको एम्स्टर्डम का पूरा नजारा दिखाई देगा और इस होटल में आपको पूरी सुविधा भो मिलेगा। और सबसे दिलचस्प है, जब रात में आप सो जाएं और अगर हवा चले तो दूसरे दिन उठने पर जब आप खिड़की से बाहर देखेंगे तो पूरा नजारा बदला दिखेगा, क्योंकि हवा के साथ ये क्रेन भी घूमता है, जो इस होटल को एडवेंचरस और इंटरेस्टिंग बना देता है। अगर आप हिम्मती है तो इसके ऊपर मंजिल पर से बंजी जंपिंग का भी आनंद उठा सकते हैं। फोर था सॉल्ट होटल बॉयलबिया। दोस्तों अब आप देखिए इस अजीबोगरीब गरीब नमक से बने हुए इस होटल को। क्यों दोस्तों दिमाग हिल गया होगा आपका? हो बिल्कुल दोस्तों, ये होटल नमक से बना हुआ है। और दोस्तों ये नहीं कि नमक की दीवार बनाकर खड़ा कर दिया गया है, बल्कि ये होटल पूरी तरह से एक लग्जेरियस सुविधाओं से लैस है। इसकी खूबसूरती देखकर एक बार आपको यकीन ही नहीं होगा, इतना शानदार है ये होटल। करिश्मा ये है कि थर्टी लग्जरियस कमरों से युक्त डाइनिंग टेबल से लेकर बेड तक भी नमक से बने हुए हैं। Five a room with a view. हम सभी जानते हैं कि स्विट्जरलैंड को धरती का स्वर्ग कहा जाता है, और जब स्विट्जरलैंड में जाकर स्वर्ग जैसे नजारा छोड़कर कोई बंद कमरे में कैसे रह सकता है। इसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखकर कर इस ओपन होटल को डिजाइन किया गया है, जहां तो को एक ओपन एयर रूम देखने को मिलेगा। इसके अंदर ना आपको बाथरूम ना कोई स्टडी रूम, बल्कि यहां तक कि आपको दीवार तक नहीं मिलेगी।
सिर्फ और सिर्फ एक प्लेटफॉर्म और उस पर रखा एक बेड जिसकी डिजाइनिंग किसी फाइव स्टार होटल के जैसी लगेगी आपको। यहाँ के बटलर आपको इस बेड तक पहुंचाने का काम करेंगे, जिस पर लेटकर आप स्विट्जरलैंड का खूबसूरत नजारा देखने का आनंद ले सके हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, तो कृपया इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks.